शिवपुरी पुलिस अधीक्षक रघुवंश सिंह भदौरिया द्वारा आईपीएल सट्टा, शराब माफिया, अवैध मादक पदार्थ और भू माफियाओं के खिलाफ कार्यवाही के निर्देश मिलते ही आज पुलिस कंट्रोल शिवपुरी द्वारा ग्राम गागोनी में अवैध शराब बिक्री की सूचना पर सीहोर थाना प्रभारी मुकेश दुबोलिया ने ग्राम गागोनी में पहुंचकर दबिश दी तो मौके पर एक थार गाड़ी खड़ी मिली, जिसमें 12 कार्टून देसी प्लेन शराब के क्वार्टर रखे मिले, जिसमें प्रत्येक कार्टून में 50 क्वार्टर थे। गाड़ी में बैठे दोनों व्यक्तियों से पूछताछ की तो उन्होंने अपना नाम मनोज यादव निवासी ग्राम पिरोना थाना एटा जिला जालौन उत्तर प्रदेश और दूसरा मनोज शिवहरे निवासी ग्राम डावर अली थाना करेरा जिला शिवपुरी मध्य प्रदेश का होना बताया। दोनों के पास शराब रखने, बेचने और परिवहन के संबंध में वैध लाइसेंस नहीं होने पर पुलिस ने 12 कार्टून अवैध देशी शराब कुल एक सौ पिचहत्तर दशमलव आठ लीटर कीमत तकरीबन इकसठ हजार अस्सी रुपए जब्त कर दोनों के विरुद्ध आबकारी एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है।
ग्राम गावनी से मुखबिर द्वारा सूचना मिली थी और कंट्रोल रूम के माध्यम से सूचना प्राप्त हुई थी कि एक जीप जिसमें अवैध शराब भरी हुई है वहाँ पर ग्रामीणों के द्वारा उसको पकड़ा गया है। तो सूचना पर तत्काल जैसी सूचना मिली मौके पर पहुँचे मैं फोर्स के। तो एक जीप महिंद्रा थार जिसका number M P zero seven double C पचपन अठहत्तर महिंद्रा की जीप है। उसमें काफ़ी मात्रा में अवैध शराब भरी हुई थी। मौके पर दो लोग, उसमें एक ड्राइवर और एक उसका साथी बैठा था। ड्राइवर का नाम मनोज यादव निवासी ग्राम पिरौना, थाना ए जिला जालौन का, और उसका एक साथी मनोज शिवहरे दावरली गांव का, थाना करेरा। बैठे उनसे संबंध में पूछताछ की कि शराब कहाँ, कोई लाइसेंस आपके पास है गया, कहाँ ले आ रहे हैं, तो उनके कोई उनके पास लाइसेंस या कागज़ होना नहीं पाया गया। तो मौके पर ही चौंतीस दो आबकारी एक्ट के तहत पूरी शराब को जब्त किया गया है। इसमें कुल शराब तेरह लीटर देसी शराब की पेटियां हैं, तेरह पेटियां हैं देसी शराब की, और पाँच बियर की पेटियां हैं, एक बियर की केन है। इस प्रकार से कुल तेरह देसी शराब की पेटी और छः बियर की पेटियां उनसे बरामद हुई हैं मौके से। कुल शराब की कीमत लगभग पैंसठ हज़ार रुपये है और एक सौ पचहत्तर लीटर कुल शराब उनके कब्जे से बरामद हुई है।
अभी जो माल पकड़ा गया है ये माल किसका है सर? कुछ पता है?
अभी इस संबंध में उनसे आरोपीगणों से पूछताछ की जाएगी। अभी जस्ट आई है और कार्रवाई जारी है, एफ आई आर हो रही है। उसके बारे में विवेचना के दौरान जो भी तथ्य सामने आएंगे उस संबंध में संपूर्ण कार्रवाई, उस संबंध में जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
शिवपुरी से कुलदीप गुप्ता की ये रिपोर्ट।